एक्यों कारसत गुर्परसाद तवैपरसाद सवये पातशाही दसमी सरावग सोदस मूसदान के देख फिरयोकर जोग जती के दसम पिता शिरी गुरु गुविंग सिंग साहब जी फिरमा रहने मैं जैनतरम बुद्तरम दे सादू जोगियां ते टोले जोगियां ते ब्रामचारियां दे देरे साव कुछ वेख चुक्या हाँ सूर सरारदन सोदस दादेक सांता समोह अनेक मती के सारे ही देश को देख रहे ओ मत कोहुना देखियत प्रानपती के गुरु साब जी फिरमा रहने सारे ही देशते तरवनू देख चुक्या हाँ पर कोई भी मत जिन्दे मालग पर मातमादा नहीं देखता गुरु साहिब जी फुर्मारे ने जे परमात्वा विच शर्दा नहीं बणी जे वह गुरु प्यार तो सक्षणे रहे जे परमात्वा नी महर दी नजर भी नहीं हुई तांग उस दा मुल रती पर भी न समझो पाव हरेक मत्दा मुख पर जोजन ए चाहिदा है कि उपर मात्वा नाड प्रेम करंदा राद थे जे ए नहीं है तांग उस दा मुल रती मत्र ही समझो गुरू साहिब जी फरमा रहे ने जे सोने दे गैने अनाड सजाए होए अती संदर बे मिसाल उच्चे कड काट वाले सोने रंग नाड सजाए सवारे मासत हाती होन कोट तो रंग करंग से कूदत पोन के गोन को जात निवारे गुरु साहज जी फर्मारे ने जे करोडा ही कोडे होन जो हरना वंग शाणा मार दे होन अते इने ते चल दे होन की हवा दी चार नूगी मात करी जान पारी पजान के पूप पली विद नियावत सीसन जात विचारे गुरु साहज जी कहा रहे ने जे बड्डिया जो रावर बावा वड़े राजी जो चंगी तरह परसिद होन अते उना समने सिर्च कौन वड़े निक जिन्ती दा अंदाज्जा भी ना लगाया जा सके इते पे तो कहां पे पूपत हन्त को नांगे ही पाएं पदा रे गुरु साहज जी कहा रहे ने इनने बड्डे तीज परताब बड़े राजे भी होन तांकी होया अखीर वेले दुनिया तो नंगे पैरी की तुर जांदे हल जीत फिरेख साव देस अदिसान को बाज़त टोल मर दंग नगारे गुरु साहज जी कहा रहे ने जे कोई देशा दिशंत्रा नो जित्ता फिरे अथे उस दे अगे टोल मिर दंग अथे तौंसे बज़ दे होन गुर्जत गुर्ग जान के सुंदर हिंसत है है राज हजारे गुरू साँजी कहा है रहीं तवेलिया विच संदर हाठियाँ तोले गुईं दे होण आते हजारा ही वδिया कोड हों कोड़े होण पूत पवेख पवान के पूपत कौन गले नहीं जाते बचारे गुरु तपजी कहे रहे ने ऐ सारी माया दे मालक पर मातमा दे सिम्रन तो बिना आखर नू ऐ सारे राज़े भी मौत दे देश तूर देहाना उना दा तेज, परताफ BÜNDNIS प समस इत्फे रै दनदा है पाब दुनिया दे परताफ दे मांड कार सिम्रन तो बंजे रहा गया गुरु साथ जी फिर्मारे ने जे कोई आदमी पीर्थन दे इशनान जीमा उपर तर्स मननु बुरे कम्मा वलो रोकर दे जतन दान कुन मन वस्विच करन दे साधन अते होर अनेका ही खा साधन करदा तिरे बेद पराण कते वो कराण जमीन जमान सवान के पेखे गुरु साथ फिर्मारे ने जे कोई बेद पुराण पश्मी तरम दिया पुराण आद चारे कताबबा अते सारी ताती दे सारे ही ग्रंथा नू पड़े पौन अहार जती जततार सवे सो बचार हजार का देखे जे कोई नीरी हवा दे आसरे जीवे खोर कुछ खावे पीवे ना ब्रह्म चारी बड़ा जीवन गुजारे अते होर हजारा है ये है सादन सोचदा रहे ता गुरु साथ जी कहरे हैं ने ता वी सारी स्रिष्टी दे मालक वाहगरू दा सिम्रन करन तो बिना रबदे प्यार तो बिना उजदा कोई सादन भी किसे कामदा नहीं पाव तीर ते शनान आदक सादन तरम उस्तकांदार निर पढ़ना ब्रह्म चारक आदक वाले कछन तप ये सारे उदम निसफल हन जे परमात्मा नाड़ प्यार करनी जाच नहीं सिकी सोत्स पाहा दुरां तदवाहा सो साज सनाहा दुर जान दलेंगे गुरु साब जी कह रहें अजमाए होए भादत जोते भी जो जितन ना जा सकन जिन दी चालना चली जा सके जिन दी तलवार दे वारना चली जा सकन जो लोहोई दा कुड़ता पाके वेरियां दा नाच करतेंदे हन पारी गुवान पर एमान मैं कर परवत पांक हलेना हलेंगे गुरु साब जी कह रहें ने जिन दे मान विच एहंकार परिया हुए कि पहाड भी खाम लाके अपने टकाड़ तो हिल जान पर असी जांग दे मदान दे विच अडूल रवागे अपने पेंत देयातों नहीं हिलागे तोर अरीन मरोर मवासन माते मतंगन मान मलेंगे गुरु साब जी कह रहें ने जो अपने बेरियां नुपा न तोड के आकियां लिया तोन अम रोड के मस्ते हुए हाथ यादा भी हंकार तोड सकते हन गुरु साब जी कह रहें ने अजे हे बहादर जोदे भी माया दे पती पर मातमा ने महर दी नजर पराप कीते बिना दुनिया नो शड़के आंतनों चले ही जान दे हन पाव जग्द विच बड़े सूर में जोदे अख्वालिया पर पर मातमा दी पक्ती तो खाली रहे के ओं मालक नो खुशना करतके तावी अखीर संसार तो खाली हथ भी गए बीर अपार बड़े बरे यार अब जारे सार की तार पशहिया गुरु साहग जी फिर्मा रहे ने बहुत ही बड़े बल बड़े सूर में जो बड़ी बेपरवाई नड लोहे देह से आदंदी तार पाम सच चोट सहार सकन तोर तो देश मलें दबवासन मातेग जान के मान मले या गुरु साहग जी कह रहे ने गुरु साहग जी फिर्मा रहे ने जो तड़के मजबूत के ले नो तोड के सर कर लें आदे केवल गला नाड दवकिया नाड जरावया नाड ही सारी तारतीदे उत्ते कपजा कर लें गुरु साहग जी फिर्मा रहे हैं अजे है नेका बंदे उस बाहे गुरु दे दरते मंगते हैं एना सब नो दान देन वाला के बल पर मातमा ही है जो मायादा मालक है अते सब जीयां गे सिते खसम है पाम बे पर बाही नाड शास्तना दी चोट सहा अरन वाले आकिया नो नफा लाइन वाले ते बज़ेवट देके ले अनुसर कर लाइन वाले बंदे ज़्ट विच्ता पामे बहादर जाब दे होन पर मालक सिर्जन हार दे दारते अजे है नेका मंगते आसमान ही है दानव देव फनेंदन साचर पूत पवेख पवान जपेंगे गुरु साहर जी फरमा रेने राक्षच देवते शेशनाग रातनु फिरन वड़े जीव पूत प्रेत आदक तिन्ही समया बर्तमान पूत पविक काल विच वह बुरुनु जब देहन जीव ज़ते जल में थल में पलही पल में सब ठाप ठपेंगे गुरु साहर जी फरमा रेने जल अते तरती उपर जिन्नेवी जीव बाहे गुरु फिन बार्दे समय बेच उना लुप रच सकदा है गुरु साहब जी फिर्मारे ने पले कमादे तेज अते पदे दी जैजा काती वाजबादी है अते पिछले की ते मंदे करमादे तेरादे तेर नास हो जांदे हन सारस मुपर सान फिरे जग सतर सवे अब लोग चपेंगे गुरु साहब जी कहरे ने प्रमादमादी पक्ति करनवाडे सारे पले बंदे जट विच खुश विर्दे हन अते उना दे बैरी अते मंदे कम करनवाडे उना नो देखके दब जांदे हन पाव जेडे भी बंदे करतार सिर्जन हार्दा सिंवन करदे हन उना दी इस संसार विच शुबा हंदी है उना दे सारे पाप ना सोजान दे हन अते ओ सदा खिड़े मत्थे रहन दे हन मानव इंदर गजिंदर नरातव जाउन तर लोगो राज करेंगे गुरु साहब जी फर्मा रहे ने जो मनुख बड़े बड़े हाथियाने मालक होके चकर वर्ती राजे बढ़े जान दे हन अते सारी स्रिष्टी ते राज कर दे हन कोट इशनान बजाद कदान अन एक सौंबर साज बरेंगे गुरु साहब जी कह रहे ने जो मनुख करोड़ा सीथा ते इशनान करके हाथि अद्ध दान कर दे हन अते कई सौंबर चा के बया कर दे हन गुरु साहब जी कहा रहे ने इस तरह ने वज़वज़ मनुख ता किते रहे ब्रमा भिश्नु शिव अते इंदर वर्गे देपते भी अंतनु मौद दे पंजे विच फस जा दे हन जे नर सिरीपत के प्रस हैं पग ते नर फेरना देहे तरेंगे गुरु साहब जी फिर्मा रहे ने जेडे मनुख प्रमात्मा दे चर्णी लग दे हन पाव भाह गुरू दी पक्ति कर दे हन ओ फिर जनम मरंदे गेड़ विच नहीं पेंदे पाव, राज, एशो और आमदे समान तीर से इशनान, दान पुन, देवी देपते अवड़ी पदभी इना विचो कोई भी जीवनू मौद दे गेड़ विचो नहीं बचा सकता जे जीव परमातमादी बंदगी तो वांजिया होया है कहां पे हो जो दो लोचनमूद के, बैठ रहे हो बकति आना लगायो गुरू साहिब जी कहरे ने, जे कोई आदमी दो में अखा में इटके बंगले मंग स्पादी लाके बैखा रहा, तांगी होया, इजदा कोई लाव नहीं हो सकता गुरू साहिब जी फरमा रहे ने, जे कोई मनुख सत्ता स्मुंदरा तक सारे तीर था ते इशनान करना फिर या तां उसने लोख भी गवालिया है, पाव फूनवाले जीवन दा सुख भी नहीं पोग सकया, अते परलोख भी गवालिया है, पाव परमातमा दी पक्तितों बिना, उसनों परमातमा दी दरगा विच इजद नहीं मिलेगी बास कियो बिख्यान सो बैठ के, ऐसे ही कैसे सो बैस बतायो गुरु साहिब जी कहा रहे ने, जिस मनुख ने विशेविकार चंगे मंदे चस्किया नाड़ी संगत कीती, पाव, जीव, मंदे कम, अते मंदे स्वाब लेना रहा, उसने अपनी उमर ब्यार्थ ही गवाले गुरु साहिब जी कहा रहे ने, सच्की गलते आना सुन लगो, की जिसने परमात्मा नाड़ प्यार कीता है, उसनों ही परमात्मा दी प्राप्ती होई है पाव ना तब बगल समाधियांदेा ती तीत, इशनाना नाड़ राद मिलता है, ते नाही बिशृ विकारा विच पए रहे रहे नाड़ जीवाल मनुरत है परमात्मा नाल प्यार करना सिखना चाहिए है क्योंकि परमात्मा नाल प्यार की परमात्मा नाल मिला सकता है गुरु साहजी कहा रहे ने किसे ने पत्थर पाव साल ग्राम लेके पूजा करके उसनों सिर्थे रख्या है पाव साल ग्राम अग्यते नवाया है उसनों मत्थे चेके हैं अते शिव लिंगनों गड़े विचलम काया हुआ है काहूं लख्यो हार अवाच्ची दिशा में काहूं पशाको शीशन वायो गुरु साहब जी काया रहे ने किसे ने परमात्मानों दखन बाड़े पसे द्वार का विच बस दे जाने है अते किसे ने परमात्मानों पश्चम बाड़े पस्दे कावे वाल सिर्च चुकाया है कोव बतान को पूजत है पस, कोव मरतान को पूजनता है गुरु साहब जी काया रहे ने कोई मूर्ख बुत्तान रभ समझ के पूज रहा है कोई मुर्दया या कवरान फुज़ड़ी पज़ा फिरता है गुर किरिया और जयो सब ही जग सिरी पगवान को पेद ना पायो गुरू साहम जी कहरे ने सारे ही जग चूटिया रस्मा चूटे कमा बेचे रुज़ज़ा फस्या होया है परमातमा दा पेड किसे ने नहीं पाया पाव, साल ग्राम, शिव लिंग, बुता जा कबरा नहीं पूजा रबनों के से खास एक पासे समझ के उस पासे से तरवाई जाना एक गल नाड परमातमा नो मिलन दा पेड नहीं मिलदा वाहि गुर्जी का कालसा वाहि गुर्जी की फते